पढ़ने लगे हैं चैप्टर नंबर सेवन फॉर्म्स। इस चैप्टर में ये तीन बातें डिस्कस हुई हुई हैं। How to collect information from visitors, कि uh, कोई भी बंदा जो आपकी वेबसाइट पर आता है उससे अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करनी होगी तो वो आप कैसे करेंगे। तो पहली तो चीज़ इसमें ये डिस्कस होगी। अब ये इन्फॉर्मेशन किस तरह की हो सकती है, कौन-कौन सी हो सकती है, अ, ये हम अभी देखेंगे चैप्टर में आगे। Different kind of form controls. अच्छा, अब ज़ाहिर है इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए हम फॉर्म्स का इस्तेमाल करेंगे, तो किस किस्म के कंट्रोल्स हैं जो फॉर्म में हमें देखने को मिलते हैं एच टी एम एल के अंदर। और कुछ new HTML5 के अंदर कुछ न्यू फॉर्म कंट्रोल्स ऐड किए गए हैं, उनका भी इस चैप्टर में जिक्र होगा। अच्छा, तो ये कहते हैं कि ये traditionally the term form has referred to a printed document that contain spaces for you to fill in the information. कि जब आप फॉर्म का नाम सुनते हैं तो आम तौर पे हमारे जहन में एक प्रिंटेड डॉक्यूमेंट की शक्ल आती है, जिसमें क्या होता है, कुछ ब्लैंक्स छोड़े हुए होते हैं फिल करने के लिए, तो आप इंफॉर्मेशन उसके अंदर फिल करते हैं। H T M L browser, H T M L borrows the concept of a form to refer a different element that allow you to collect information from visitors of your website. कह रहा है कि एच टी एम एल जो है ना बोरो तो करता है, उसी से ही करता है ये कि ब्लैंक्स होते हैं उसमें फिल करना होता है, बट ये एक डिफरेंट आइटम है जो कि आपको अलाउ करता है आपके वेबसाइट के विजिटर्स से डेटा कलेक्ट करने के लिए अलाउ करता है आपको। Whether you are adding a simple search box to your website, you need to create a more complicated insurance form, uh, insurance application. HTML form give you a set of elements to collect the data uh, from the user. In this chapter you will learn these. कह रहा है कि uh, चाहे आपको एक सिंपल सर्च बॉक्स बनाना हो या आपको जो है वो कोई कॉम्प्लिकेटेड किस्म का इंश्योरेंस की एप्लीकेशन का फॉर्म बनाना हो, HTML5 जो है आपको वो सारी फैसिलिटीज़ देता है कि आप उससे ये दोनों तरह के, यानी सिंपल वाले और कॉम्प्लिकेटेड वाले दोनों फॉर्म्स आप बना सकते हैं। How to create a form on your website. अब ये हम चीज़ें सीखने जा रहे हैं कि फॉर्म आपकी वेबसाइट पे बनेगा कैसे। The different tools for collecting data, new H T M L form controls, ये तीन चीज़ें अभी मज़ीद इसने एलेबरेट किया कि ये क्या होंगी। अच्छा, at the end of this chapter ये कुछ इस तरह का फॉर्म बनाने जा रहे हैं, तो आपने भी क्या करना है कि कोशिश करनी है कि जब चैप्टर ख़त्म हो तो उस वक्त तक आप भी इस तरह का कुछ ना कुछ बना चुके हों, ठीक है। और अगर आप ये चैप्टर कंप्लीट करने के बाद अगर आप ख़ुद से इस तरह का कुछ बना पा रहे हैं तो इसका मतलब है कि इस चैप्टर को पढ़ने का जो मकसद है वो अचीव हो गया आपके।
वाई फॉर्म्स, सबसे पहला सवाल तो ये कि फॉर्म हमें इन द फर्स्ट प्लेस चाहिए ही क्यों? तो बताया जा रहा है कि the best known form of the web is probably the search box that sit right in the middle of Google's home page. कि जब हम गूगल डॉट कॉम पे जाते हैं ना, और वहाँ पे जो हमें गूगल डॉट कॉम पे तो वैसे मैं कभी नहीं जाता, मैं डायरेक्ट लिखता हूँ वो सर्च हो जाता है। तो आ, ये वाला जो फॉर्म है ना, जो गूगल डॉट कॉम के जो होम पेज पे ये वाला फॉर्म रखा हुआ है इधर, ये इसके बारे में कह रहे हैं कि probably this is the most, probably this is the best known form, कि हर कोई इस फॉर्म को एटलीस्ट जानता है, ठीक है। उस ज़माने में ये इस तरह का हुआ करता था जब ये बुक लिखी जा रही थी। अब ये जो है ना कुछ इस तरह का है, थोड़ा सा चेंज हो गया है इसका डिज़ाइन। अच्छा, अब ये थोड़ी सी थ्योरी वाली बातें चल रही हैं तो हम कोशिश करते हैं इसको स्किप करके हम आगे की तरफ आ जाएं। हम फॉर्म कंट्रोल्स में आ जाते हैं। अच्छा, फॉर्म कंट्रोल्स में हमें आ, क्या देखने को मिलता है कि there are several type of form controls. अच्छा जी, गेट बंद कर दिया मैंने, शोर आ रहा था बहुत ज़्यादा। There are several type of form control that you can use to collect information from the visitor of your website. एक टेक्स्ट इनपुट हो सकता है uh, जहाँ पे आपको क्या चाहिए हो, यूज़र uh, से एक सिंगल लाइन का टेक्स्ट इनपुट लेना हो, तो वहाँ पर आप क्या लगाते हैं, आप टेक्स्ट इनपुट वहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, टेक्स्ट इनपुट में एक तो होगा कि प्लेन टेक्स्ट आपको इनपुट लेना है, लेकिन एक केस ये भी हो सकता है कि आपको पासवर्ड इनपुट लेना है। तो पासवर्ड के लिए एक स्पेशल टाइप का फॉर्म कंट्रोल होता है जिसमें आप जब लिखते हैं तो कुछ नज़र नहीं आ रहा होता, स्टैरिक्स बने हुए आ रहे होते हैं। अच्छा, इसी तरह टेक्स्ट एरिया है, ये टेक्स्ट एरिया जो है ये टेक्स्ट इनपुट की तरह ही होता है, लेकिन इसके अंदर मल्टीपल लाइन का जब इनपुट चाहिए होता है हमें तो हम इसको इस्तेमाल करते हैं। और इसके अंदर छोटा सा एक ऐसे बॉक्स भी बना हुआ आ रहा होता है यहाँ पे, इसको पकड़ के इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू आवर नीड। अच्छा, तो ये तो हो गया कि भाई टेक्स्ट जब इनपुट लेना हो तो हमारे पास ये तीन तरह के एक टेक्स्ट इनपुट मौजूद हैं, डिफरेंट सिनेरियोज़ में इसकी हमें ज़रूरत पड़ सकती है। मेकिंग चॉइसेस की जब बात आती है तो हमारे पास रेडियो बटन्स हैं, चेक बॉक्सेस हैं और ड्रॉप डाउन बॉक्सेस हैं। अच्छा, आप लोग जो स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ रहे हैं इस class में, आप लोग डेली इंटरनेट के यूज़र हैं, तो आप लोगों को शायद ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये रेडियो बटन, ये देख के आपको फ़ील हो रहा होगा कि ये रेडियो बटन क्या चीज़ है, और डेली बेसिस पे आप ये ये चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। ड्रॉप डाउन बॉक्सेस या ड्रॉप डाउन बटन आप इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो लेकिन फिर भी मैं ये चाहूँगा कि आप में से कोई बताए कि आप radio button, what does it mean by a radio button.
या चेक बॉक्सेस तो how a radio button is different than check boxes तो आप में से कोई बताना चाहेगा? हाँ भाई एनीवन
शायद रेडियो बटन में एक पे क्लिक कर सकते हैं बस।
सही, बिल्कुल सही बताया। रेडियो बटन में एक वक्त में सिर्फ एक ही सेलेक्ट हो सकता है, एक वक्त में दो सेलेक्ट नहीं हो सकते। On other end check boxes में एक वक्त में आप दो, तीन या चार चॉइसेस लगा सकते हैं। अच्छा, इसका जो नाम है ना रेडियो बटन, वो एक्चुअली इसी से आया है कि अगर आपने पुराने ज़माने वाला रेडियो देखा हो तो उसमें जो एक नॉब होती थी जिसको घुमा के आप चैनल को चेंज करते थे, ठीक है। तो अभी उसमें क्या था कि एक वक्त में आप एक ही चैनल को ट्यून कर सकते हैं, सही है। अगर आपको एक, अगर आपको किसी दूसरे चैनल पे जाना है तो इस चैनल को छोड़ कर जाना पड़ेगा, ठीक है। या आप टीवी चैनल्स की भी बात करें अगर, तो अगर आप टीवी पर एक चैनल देख रहे हैं तो अगर आपने किसी दूसरे चैनल पर जाना है तो इसको छोड़ के आप दूसरे पे जाएंगे। तो रेडियो बटन शायद इसका नाम इसी वजह से रखा गया है कि रेडियो के अंदर एक वक्त में एक ही स्टेशन को ट्यून कर सकते हैं आप, तो इसी तरह इसमें एक वक्त में एक चॉइस आप ले सकते हैं। तो जैसे किसी फॉर्म में अगर आपने देखा होगा कि मेल फीमेल की चॉइस होती है कि आप कहीं पर साइन अप फॉर्म भर रहे हैं या कहीं पर आप एडमिशन फॉर्म फिल कर रहे हैं, उसमें मेल फीमेल की चॉइस होती है, तो उसके अंदर आमतौर पर रेडियो बटन का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसमें से हम यूज़र से चाहते हैं कि यूज़र इसमें से कोई एक सेलेक्ट करे, ठीक है। या इसी तरीके से आ, कहीं पर अगर आ, आ, अभी और कोई एग्जांपल मेरे जहन में नहीं आ रही रेडियो बटन की, वेल तो आ, जैसे आपने कुछ फॉर्म में देखा होगा कि वेयर do you live, तो एक होता है अर्बन और एक होता है रूरल, तो उसमें भी आप एक वक्त में एक ही चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एट द सेम टाइम एक बंदा दोनों जगहों पे नहीं रह सकता, एक जगह पे ही रह रहा होता है। तो ऐसी चॉइसेस जहाँ पे आपके पास ऑप्शंस होते हैं, बट उस ऑप्शंस में से जो फॉर्म बनाने वाला है वो ये चाहता है कि आप उन ऑप्शंस में से सिर्फ एक को सेलेक्ट करें, एक से ज़्यादा को सेलेक्ट नहीं करें। अच्छा, ऑन अदर एंड अब जो चेक बॉक्सेस हैं इसमें एक से ज़्यादा जब सेलेक्ट करना होता है ना, जब हम चाहते हैं, मिसाल के तौर पे अगर मुझसे यूज़र से पूछना है कि यार what are your favourite colours, तो अब उसमें वो हो सकता है दो सेलेक्ट कर ले, हो सकता है तीन करे, ठीक है। तो यूज़र इज़ नॉट रिस्ट्रिक्टेड कि उसने एक सेलेक्ट करना है, ठीक है। एक भी सेलेक्ट करेगा तो चलेगा, आ, लेकिन दो तीन भी अगर वो चाहे तो सेलेक्ट कर सकता है। तो radio button and check boxes are different this way. अच्छा, ड्रॉप डाउन की अगर हम बात करें तो क्या कोई मुझे ये बता सकता है कि ड्रॉप डाउन की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि रेडियो बटन और चेक बॉक्सेस में कौन सा ऐसा काम था जो नहीं हो पा रहा था तो हमें ड्रॉप डाउन की ज़रूरत पड़ी? कोई ये बता पाएगा? ब्रेन स्टॉर्मिंग का सवाल है, सही गलत नहीं है, तो please feel free to give your opinion.
शायद इसमें जगह
आपकी आवाज़ ब्रेक हो गई, सॉरी।
सर इसमें ड्रॉप डाउन पे एरो पे क्लिक करने पे नीचे खुलेगा तो जगह कम गिरेगी तो एरो चेक बॉक्स।
अच्छा, इनकी बात कुछ जगह का कह रहे हैं ये, बट समझ में नहीं आया। वेल, कोई और बताना चाहेगा? किसी और का कोई ओपिनियन इस चीज़ को लेकर? जी हम्माद खान।
सर लिस्ट में से आ, कोई एक ऑप्शन अगर उनको सिलेक्ट करना होता है तो फिर आ, इसमें ड्रॉप डाउन बॉक्स में से करते हैं। पूरी लिस्ट दी हुई होती है जिसमें जिस तरह हमें माइक्रोसॉफ्ट वगैरह जिसमें हमें राइटिंग चेंज करनी होती है तो उसके लिए लिस्ट आती है पूरी, उसमें से कोई एक चीज़ सेलेक्ट करके वो लिखते हैं तो वो ड्रॉप डाउन बॉक्स होता है।
बट रेडियो बटन में से भी तो हम एक ही चीज़ सेलेक्ट कर रहे हैं ना, तो how radio button is different than drop down? Drop down की ज़रूरत क्यों आ गई फिर हमें?
सर इसमें लिस्ट पूरी की पूरी इस तरह होती है कि हम ऊपर नीचे कर सकते हैं और रेडियो में एक फिक्स दिया होता है कि आपको यही इन तीन में से कोई एक सेलेक्ट करना है।
नहीं, अगर मैं जैसे लिस्ट अगर रेडियो बटन में मैं और ज़्यादा भी तो लगा सकता हूँ, ज़रूरी थोड़ी है कि तीन ही लगाऊंगा मैं, दस बारह पंद्रह भी तो लगा सकता हूँ।
सर वो।
जगह बचाने के लिए होता है ताकि पूरे पेज पे ना फैले आपकी चीज़ें और आप एक ही लिख के उसी पे स्क्रॉल डाउन करके कर लो।
एग्जैक्टली, ठीक है। रेडियो बटन्स और ड्रॉप डाउन, ये एक्चुअली इनका जो पर्पस है ये एक ही है कि आप दिए गए सिलेक्शन में से एक ऑप्शन को सेलेक्ट करें। लेकिन रेडियो बटन जो है वो उस वक्त हमें चाहिए होता है जैसे मेल फीमेल, अब दो ही ऑप्शन है, तो कम ऑप्शंस जहाँ पर होते हैं वहाँ पे radio button is a most appropriate. But जहाँ पर हमारे पास बहुत ज़्यादा ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि दोस्त ने जिक्र किया कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जब आप यूज़ कर रहे होते हैं तो वहाँ पर जब फ़ॉन्ट चेंज करने की बात आती है तो आपके पास ड्रॉप डाउन के अंदर सारे फ़ॉन्ट्स आ रहे होते हैं, क्योंकि आपके कंप्यूटर में जो मौजूद फ़ॉन्ट हैं वो दो सौ भी हो सकते हैं, पाँच सौ भी हो सकते हैं, ठीक है, एक बहुत बड़ी तादाद हो सकती है उन फ़ॉन्ट्स की। तो अगर उसमें ड्रॉप डाउन की जगह हमने रेडियो बटन का इस्तेमाल किया तो वो फिर बहुत ज़्यादा मैस हो जाएगा, बहुत ज़्यादा मैसिव किस्म का एक इंटरफेस बन जाएगा वो। तो इसी वजह से हमें ड्रॉप डाउन जैसी चीज़ की ज़रूरत पड़ी, जिसमें क्या होता है कि वो लिस्ट के अंदर छुपा हुआ होता है सारे का सारा ऑप्शन, जब तक हम उस पर क्लिक नहीं करते वो हमें नज़र नहीं आ रहा होता, तो एक थोड़ा क्लीनर वे है। वेल, तो हमने रेडियो बटन, चेक बॉक्सेस और ड्रॉप डाउन को डिस्कस किया। अच्छा, उसके बाद हमारे पास होता है सबमिट का बटन एक, ठीक है, फॉर्म के लास्ट में एक बटन बना हुआ होता है जिसमें सबमिट लिखा हुआ होता है, उसको क्लिक करने से फॉर्म क्या हो जाता है, सबमिट हो जाता है। अच्छा, इसी तरीके से हम एक तो सबमिट का बटन बना सकते हैं, उसके अलावा अगर हम चाहें तो हम कोई इमेज भी लगा सकते हैं, हम एज इमेज को एज अ बटन बिहेव करवा सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं ये चाहता हूँ कि जैसे कोई फ्लावर ऑर्डर करने की वेबसाइट बनी हुई है, उसमें बंदा जाके जब फ्लावर ऑर्डर करने के लिए फॉर्म उसका खुलता है तो आ, मैंने उससे कलर पूछा फ्लावर का, मैंने उससे एड्रेस पूछा, मैंने उससे फ्लावर की चॉइस पूछी कि कौन सा रोज़ चाहिए या कौन सा चाहिए। सब कुछ करने के बाद लास्ट में जो सबमिट का बटन होगा, मैं चाहता हूँ उसमें भी एक बड़ा सा ना फूल बना हुआ हो, सबमिट के बटन की जगह उस फूल को प्रेस करने से बट फॉर्म सबमिट हो, ठीक है। समहाउ मैं ये चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं फ्लावर की एक इमेज लगाऊंगा और उसको भी बटन बना सकता हूँ, that is called image button. तो वो भी आगे लगाना बता भी देगा। अच्छा, फॉर्म में समटाइम्स हमें फ़ाइल सेलेक्ट करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे आप कहीं पे साइन अप कर रहे होते हैं तो वहाँ पे हमें प्रोफाइल पिक्चर या अपना रिज्यूमे आपको अपलोड करने की ज़रूरत पड़ती है कि भाई आप अपलोड ब्राउज़ का बटन दबाते हैं और अपना रिज्यूमे की फ़ाइल सेलेक्ट करते हैं और अपलोड कर देते हैं उसको, ठीक है। तो ये भी हमारे पास एक फॉर्म कंट्रोल है जिसके ज़रिए हम किसी भी किस्म की फ़ाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इंस्टेड ऑफ टेक्स्ट या पासवर्ड या ईमेल या चेक बॉक्स, हम एग्जैक्टली एक फ़ाइल उठा के भेज रहे होते हैं अपने कंप्यूटर से। अच्छा, अब ये जिक्र कर रहे हैं कि ये फॉर्म काम कैसे करता है। फॉर्म काम असल में ऐसे करता है कि एक फॉर्म होता है, उसमें आप कुछ डेटा फिल करते हैं। जब आप सबमिट का बटन दबाते हैं तो सबमिट का बटन दबाने से ये पूरा का जो पूरा डेटा है ना, ये वाला, ये उठकर सर्वर पे जाता है, ठीक है। अच्छा, सर्वर अभी तक हमने पढ़ा नहीं है तो हम सर्वर वाली चीज़ को भी फ़िलहाल छोड़ देते हैं। अच्छा, ये जिक्र कर रहे हैं कि भाई जो सर्वर होता है वो लिखा हुआ होता है programming languages such as P H P, C sharp और वी बी डॉट नेट या जावा, इस पे लिखा हुआ होता है जो सर्वर होता है, ठीक है। अच्छा, हम जो सर्वर पढ़ेंगे, हम इंशाल्लाह नोड जे एस का सर्वर पढ़ेंगे इसी class में, और नोड जे एस का जो सर्वर है वो उसमें programming लैंग्वेज इस्तेमाल होती है javascript, ठीक है। तो हमने अभी तो शुरू किया है, तो ये सर्वर वाली चीज़ जो है ना, हम इंशाल्लाह बहुत जल्द जब वहाँ तक पहुँचेंगे तो फिर पढ़ेंगे। तो फॉर्म जैसे ही आप देखेंगे कि सबमिट का बटन दबाते हैं, उठ के वो सर्वर पे जाता है और सर्वर से हम क्या करते हैं, वहाँ सर्वर पे हमारे पास डेटाबेस भी होता है, डेटाबेस में उस डेटा को हम सेव कर देते हैं और रिस्पॉन्स में हम कोई थैंक यू टाइप का कोई मैसेज भेज सकते हैं, जो भी रिस्पॉन्स हम चाहें वो भेज सकते हैं और उसको वापस से स्क्रीन पे डिस्प्ले करवा दिया जाता है। अच्छा, अब फॉर्म के अंदर यार देखो क्या चीज़ है। A form may have several uh, form controls, each gathering different information. Uh, the server needs to know which piece uh, of inputted data corresponds with uh, which from form element. अच्छा, अब आप देखें जितने भी फॉर्म एलिमेंट्स हैं ना, uh, ज़ाहिर है एक इनपुट बॉक्स है ये, तो इसके अंदर क्या होता है, uh, एक नेम होता है और एक उसकी वैल्यू होती है, ठीक है। हाँ, हम मतलब हम पूरे फॉर्म में हर एलिमेंट के साथ, क्योंकि एक एक जो बॉक्स है ना ये जैसे ये एक बॉक्स बना हुआ है, दिस इज़ वन एलिमेंट, और ये जैसे एक आपका जो रेडियो बटन बना हुआ है, दिस इज़ अनदर एलिमेंट, ठीक है। तो दो एलिमेंट्स इस फॉर्म के अंदर मेरे पास मौजूद हैं। तो दोनों एलिमेंट में क्या लिखा हुआ होगा कि इस फील्ड का नेम क्या है और इस फील्ड की वैल्यू जो होगी वो उसके साथ मिल रही होगी मुझे, ठीक है। तो ये की वैल्यू का पेयर होगा हमेशा, जो फॉर्म होगा हमेशा वो क्या होगा, की वैल्यू का पेयर होगा। अच्छा, तो ये हम अब कोडिंग की तरफ मूव कर गए हैं फॉर्म के। अच्छा, ये जो फॉर्म की हमारी कोडिंग है ना, अगर आप इस पर गौर करेंगे तो एक फॉर्म का टैग ओपन है और एक फॉर्म का टैग क्लोज़ है, ठीक है, और बीच में एक अदद पैराग्राफ लिखा हुआ है, ठीक है। तो फॉर्म के अंदर हम पैराग्राफ भी लिख सकते हैं, ज़ाहिर है फॉर्म कंट्रोल्स तो लगाएंगे लेकिन पैराग्राफ भी लिख सकते हैं। अच्छा, इस पॉइंट पे मैं एक चीज़ बताता चलूँ कि इन्होंने ना इस पे एक एट्रीब्यूट लगाया हुआ है एक्शन, और उसमें सर्वर का यूआरएल दिया हुआ है इन्होंने, ठीक है। और एक और इन्होंने लगाया हुआ है मेथड का एट्रीब्यूट और उसमें गेट का मेथड बताया हुआ है। अच्छा, तो ये वाला जो तरीक़ा है ना सर्वर को कॉल करने का, ये जो है वो थोड़ा सा पुराना हो गया। अब हमारे पास जो है ना जो जदीद तरीक़ा है, क्योंकि ये बुक थोड़ी सी पुरानी है, तो हमारे पास जो जदीद तरीक़ा है that is called asynchronous calls ना। तो हम क्या करते हैं, एसिंक कॉल करते हैं और वो हम डायरेक्ट HTML से नहीं करते हैं। अब ये इन्होंने डायरेक्ट HTML से सर्वर को कॉल करना यहाँ पे बताया हुआ है। वेल, सर्वर हमने पढ़ा भी नहीं है, जब इंशाल्लाह सर्वर हम पढ़ेंगे तो फिर हम देखेंगे कि हमने इस तरीके से नहीं बल्कि एक दूसरे तरीके से सर्वर को कॉल करना है। हम लाइब्रेरीज़ यूज़ करेंगे, फेच और एक्सियोस जैसी लाइब्रेरीज़, ठीक है। अभी आपने इनका नाम नहीं सुना है, हम बहुत जल्दी ये सारी चीज़ें कर रहे होंगे। तो एक्शन जो होता है वो क्या होता है, एक अदद यूआरएल होता है, ठीक है, जो किसी ना किसी सर्वर का यूआरएल होता है, किसी ना किसी सर्वर का एड्रेस होता है एक्चुअली। और मेथड जो होता है वो होता है, वो गेट हो सकता है या पोस्ट हो सकता है। गेट उस सूरत में होता है जब मैं कोई चीज़ सर्वर से मंगवाना चाह रहा हूँ, और पोस्ट उस सूरत में होता है जब मैं कोई चीज़ सर्वर पे भेज रहा होता हूँ, ठीक है। लेकिन हम ये काम फॉर्म के ज़रिए नहीं करेंगे। होगा तो यही ज़ाहिर है सर्वर का एक यूआरएल हमारा भी होगा और हमारा भी जो है ना एक अदद मेथड होगा गेट या पोस्ट का, लेकिन ये काम हम किससे करेंगे, हम javascript से करेंगे, ये हम HTML से नहीं करा करेंगे। अच्छा, तो अब हम आगे चलते हैं ज़रा। अच्छा, तो अब इन्होंने क्या किया है, उसी फॉर्म के अंदर एक अदद इन्होंने क्या लगाया है, टेक्स्ट इनपुट लगाया है, ठीक है। अच्छा, टेक्स्ट इनपुट में इन्होंने देखें टाइप रखी है टेक्स्ट। अच्छा, इसी को मैं टाइप पासवर्ड कर दूंगा तो ये पासवर्ड इनपुट बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसका नेम है कि भाई इस इनपुट में जो, जो भी वैल्यू लिखी जाएगी जब उसको सर्वर पे भेजा जाएगा तो उसमें यूज़र नेम लिखा हुआ होगा और उसके अगेंस्ट जो भी बात यहाँ लिखी हुई है वो होनी चाहिए। साइज़ इसका 15 लिखा है इन्होंने, ठीक है। साइज़ क्या चीज़ होती है कि भाई the size attribute should not be used on a new form, It was used in older form to indicate the width of text input measured by the number of characters. ठीक है, ये जो इन्होंने लिखा है साइज़ पंद्रह, इसका मतलब है कि इतना बड़ा टेक्स्ट बॉक्स बनाएं आप कि उसमें पंद्रह कैरेक्टर लिखे हुए नज़र आ जाएं। ठीक है, अच्छा इसका मतलब ये नहीं है कि पंद्रह से ज़्यादा आप लिख नहीं सकते, आप पंद्रह से ज़्यादा भी लिख सकते हैं, लेकिन फिर क्या होगा, वो छुपना शुरू हो जाएगा, टेक्स्ट बॉक्स का साइज़ पंद्रह से आगे नहीं बढ़ेगा। अच्छा, उसके अलावा मैक्स लेंथ इन्होंने लगाई हुई है थर्टी। मैक्स लेंथ थर्टी का मतलब है कि अगर आप इसमें थर्टी कैरेक्टर से ज़्यादा लिखेंगे तो वो नहीं टाइप होगा, थर्टी के बाद आप बटन दबाएंगे तो कुछ भी नहीं होगा, टाइप नहीं होगा। ठीक है, तो मैक्सिमम, मैक्सिमम लेंथ इसकी क्या है, थर्टी होगी इस टेक्स्ट बॉक्स की। अच्छा, साइज़ के बारे में इन्होंने ये भी जिक्र किया है कि भाई ये ना, थोड़ा सा पुराना हो गया, तो अब कोशिश करें कि आप साइज़ का इस्तेमाल ना करें। जैसा कि शुरू में भी अर्ज़ किया था मैंने कि अब स्टाइलिंग वाले जितने भी काम हैं वो सी एस एस के ज़रिए किए जाते हैं। तो आ, मतलब ये भी काइंड ऑफ एक स्टाइलिंग है कि भाई बॉक्स कितना बड़ा नज़र आना चाहिए, ये भी एक काइंड ऑफ एक स्टाइलिंग है। तो स्टाइलिंग वाली सारी चीज़ें अब बेहतर ये है कि वो सी एस एस के ज़रिए किए जाएं, जो कि स्टाइलिंग के लिए बाकायदा उसको लैंग्वेज को तरतीब दिया गया है, ना कि हम वो काम एच टी एम एल से करें। ठीक है, तो ये एक सेपरेशन ऑफ कंसर्न की वजह से है, ताकि दो चीज़ों का अलग-अलग कंसर्न हो जाए और बेहतर तौर पे फंक्शनैलिटी पे तवज्जो दी जा सके। ठीक है जी, तो हम क्या करते हैं, इतने को हम बना लेते हैं कॉपी, और यहाँ पे मैं आके एक अदद फोल्डर बना देता हूँ, फॉर्म्स, और फॉर्म्स के अंदर index dot H T M L. ठीक है, तो ये मैंने फॉर्म यहाँ पे बना दिया, बट इसमें से एक्शन को मैं क्या कर दूंगा, रिमूव कर दूंगा फ़िलहाल के लिए। This is just a form. अच्छा, आ, इन्होंने यहाँ पर एक अदर इनपुट बनाया है, टेक्स्ट इनपुट, और उसको एक पैराग्राफ के अंदर रखा है, जो कि थोड़ा सा सही तरीका नहीं है। शायद ये भी इसी बुक में आगे चल के ना इसको, इसको ये इम्प्रूव करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, मैं पैराग्राफ नहीं बनाता, मैं जस्ट एक इनपुट बनाता हूँ इसके अंदर। ठीक है, और मैं इसको अब क्या करूँगा, ओपन करने की कोशिश करूँगा ब्राउज़र में, तो ये कुछ इस तरह से बना हुआ आ गया। ठीक है, साथ में मैं इंस्पेक्शन भी खोल लेता हूँ, और इंस्पेक्शन खोल के जब मैं इसको यहाँ पे करता हूँ तो देखें ये फॉर्म बना हुआ है और इसके अंदर ये एक इनपुट बना हुआ है। अच्छा, अगर मैं इस इनपुट से पहले कोई भी टेक्स्ट लिखता हूँ, ठीक है, तो वो इससे पहले ही ऑब्वियसली लिखा हुआ आएगा। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ना इससे पहले ही ये लिखा हुआ आ रहा है।
ठीक है। तो और अगर मैं इसको अगर पैराग्राफ में रैप कर दूं जैसा कि इन्होंने अभी यहाँ पे बुक में करके बताया हुआ है, तो ये ठीक है, बट इससे बेहतर एक तरीक़ा है इसी काम को करने का, इससे एक बेहतर तरीक़ा है, ठीक है। तो पैराग्राफ में भी कर दिया मैंने तो व्यू सेम है, बट कंट्रोल जेड करके मैं क्या करूँगा, इस पैराग्राफ को हटा दूँगा और इस काम को करने का इससे बेहतर एक तरीक़ा है वो हम अभी एक्सप्लोर करेंगे थोड़ी ही देर में। अच्छा, तो हमारे पास जो जितने भी फॉर्म कंट्रोल्स हैं ना, वो एक्चुअली किससे कंट्रोल होते हैं, टाइप से कंट्रोल होते हैं। अब आप देखें ये टाइप है ना, इसको मैं टाइप को रिमूव करूँगा और यहाँ पे मैं कंट्रोल स्पेस दबाऊँगा तो ये देखो जितने भी टाइप है ना फॉर्म के, ये सारे मेरे पास आ गए, ठीक है। Check box is a type, colour is a type, colour input भी होता है जिसका बुक में जिक्र नहीं है, ज़ाहिर है बुक में तमाम का जिक्र नहीं हो सकता, ठीक है। ईमेल इनपुट है, अ, उसके अलावा मैं इसमें से पासवर्ड को ढूंढ के अगर पासवर्ड को सेलेक्ट कर लेता हूँ तो आप देखें क्या होगा कि, अ, यहाँ पे जब मैं कोई टेक्स्ट लिखूँगा तो वो पासवर्ड की तरह लिखा हुआ आएगा, लेकिन मैं अगर इसको टेक्स्ट रखता हूँ तो क्या होगा, वो मुझे टेक्स्ट की तरह नज़र आएगा, ठीक हो गया। इसी तरह ईमेल है, ईमेल में क्या होता है, फिर मुझे वो ईमेल की वैलिडेशन देगा, ठीक है। जैसे ये मैंने ईमेल एक सेलेक्ट किया है और देखो मुझे सजेशन में भी ये क्या देना शुरू हो गया, ईमेल्स बताना शुरू हो गया सजेशन में। तो इसको पता चल गया कि अच्छा यार ये टाइप इसकी क्या है, ईमेल है। और सबमिट का बटन अगर मैं दबाता हूँ और अगर मेरी ईमेल का जो फॉर्मेट है वो गलत है तो भी मुझे ये रोक देगा, ये बोलेगा भाई आपने एट द रेट नहीं लगाया, डॉट कॉम नहीं लगाया, ठीक है। तो मैं अगर गलत पैटर्न लिखूँगा ईमेल का तो भी मुझे ये रोकेगा इसमें। और this is just for user experience. तो ये हमारे पास पासवर्ड इनपुट आ चुका है। अ, अच्छा जी, अब हम और आगे चलते हैं। तो इन्होंने दो चीज़ बनाई है, यूज़र नेम और पासवर्ड बनाया ना, तो हम भी क्या करते हैं, यूज़र नेम और पासवर्ड बना देते हैं, ठीक है। यूज़र नेम में मैंने कहा कि भाई आप टेक्स्ट इनपुट हो गए, टेक्स्ट लगाया इन्होंने, हाँ टेक्स्ट लगाया, ठीक है। नेम इसका यूज़र नेम है, साइज़ इसका पंद्रह है, मैक्स लेंथ इसकी थर्टी है, ठीक है। और इसी को हम डुप्लीकेट करके हम इसको पासवर्ड बना देते हैं और इसकी टेक्स्ट इनपुट हमने कहा कि भाई पासवर्ड है ये, ठीक है। इसका नेम भी पासवर्ड है, ठीक है। सर्वर पे जब ये वैल्यू जाएगी तो इस नाम से जानी चाहिए, पासवर्ड के नाम से। इसका भी पंद्रह है और थर्टी है, ठीक है जी। तो हमारे पास अब क्या बन चुका है, दो चीज़ बन चुकी है। इसको ज़रा देख भी लेते हैं ब्राउज़र में कि कुछ इस तरह का दिख रहा है ये, ठीक है। अच्छा, हम चाहते हैं कि ये एक नई लाइन में दिखे तो हम इसमें एक बी आर लगा सकते हैं, ठीक है। अगर इसको मैं पैराग्राफ में रैप करूँगा जैसे कि बुक में उन्होंने करा हुआ है, तो वो क्या होता है, हर पैराग्राफ एक नई लाइन से स्टार्ट होता है, तो इसलिए उनका जो है वो दो लाइनों में दिख रहा है, <coughs> ठीक है। तो मैं इसके पीछे एक बी आर लगा दूंगा तो ये दो लाइन्स में हो जाएगा, ठीक है। तो पैराग्राफ का इस्तेमाल मैंने इस वजह से नहीं किया, जैसे इन्होंने यहाँ पे पैराग्राफ किया हुआ है ना, इसलिए नहीं किया कि इसको करने का एक बेहतर तरीका है जो इसी बुक में भी आगे आ रहा है। अच्छा, टेक्स्ट एरिया हो सकता है हमारे पास। टेक्स्ट एरिया में हम अ, जो है ना, ये जो इनपुट है इसका ये थोड़ा सा डिफरेंट होगा।
सही है। आ, कुछ एक दो फॉर्म कंट्रोल्स ऐसे हैं जिनमें इनपुट का टैग नहीं इस्तेमाल होता, कोई दूसरा टैग इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो टेक्स्ट एरिया उसमें से एक है, मैंने कहा टेक्स्ट एरिया, ठीक है। तो टेक्स्ट एरिया इस तरह करके मैंने लगा दिया। अच्छा, इसका भी कोई ना कोई नाम होगा, मैंने कहा कमेंट्स, कमेंट्स पूछ रहा हूँ मैं मिसाल के तौर पर बंदे से, ठीक है। और इसके अंदर एक चीज़ और होती है कि कॉलम्स और रोज़, ठीक है। अब कॉलम्स और रोज़ क्या होते हैं ये आप देखें। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पे नोट कीजिएगा आप, ये इनपुट का जो टैग है ना, ये सेल्फ क्लोजिंग टैग है। देखिए इसमें लास्ट में जो है ना थोड़ा सा ये बैक स्लैश, क्या कहते हैं, फॉरवर्ड स्लैश के साथ ये लगा हुआ है और इसका क्लोजिंग टैग नहीं है। On other end text area जो है वो उसका क्या है, क्लोजिंग टैग भी है उसका, ठीक है। ओपनिंग और क्लोजिंग टैग अलग अलग है। अच्छा, तो हम ज़रा इसको खोल कर देखते हैं कि ये कैसा बना के दे रहा है। ये कुछ इस तरह का बना हुआ आ रहा है। अच्छा, अगर मैं इसका जो है ना रो कम कर दूँ, मैं इसकी रो कर दूँगा पाँच, तो ये इतना बड़ा दिखना शुरू हो जाएगा कि इसमें पाँच रो लिखी भी आ सके, ठीक है। तो मैंने कहा एक रो, दो रो, तीन रो, चार रो, पाँच रो। देखो पाँच रो तक ये विजिबल हो रहा है, उसके बाद ये स्क्रॉल बार इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो स्क्रॉल बार आ गया, ठीक है। इसी तरह जो कॉलम्स हैं, अब मैंने कहा भाई इसमें ना पाँच कॉलम्स भी मुझे पाँच चाहिए, तो ये देखो पाँच कॉलम जितना हो गया, मतलब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, नहीं छः तक आ रहा है यार, हाँ छः दिख रहा है, वेल पाँच लिखने से छः दिख रहा है। <laughs> तो ये रोज़ और कॉलम्स जो है ये क्या चीज़ होते हैं कि आपको जो उसमें दिखाना है जो टेक्स्ट एरिया वो एक्चुअली कितने में दिखाना है, ठीक है। तो मैं इसको क्या करूँगा, मैं इसको मैच करूँगा इसके साइज़ के साथ। इसका जो साइज़ है वो एक्चुअली पंद्रह कॉलम्स है, तो मैंने कहा भाई ये भी मुझे पंद्रह ही कॉलम्स का दिखाना है, ठीक है। और हाइट में ये पाँच लाइनें इसमें दिख जाएँ, इतना बड़ा दिखाना है मुझे, ठीक है। और शुरू में मैं इसके कुछ टेक्स्ट लगा देता हूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो ये मेरे पास एक फॉर्म की जो है ना शक्ल एक बनती जा रही है। अच्छा जी, तो मैं और आगे चलता हूँ इससे। अब हमारे पास रेडियो बटन्स हैं, हमारे पास चेक बॉक्सेस हैं, तो इन सब में यही होता है कि आप क्या कर रहे होते हैं, इसकी टाइप लगा रहे होते हैं, टाइप रेडियो और इस तरह करके लगा रहे होते हैं। तो मैं ये रेडियो बटन यहाँ से क्या कर लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। और ये रेडियो बटन यहाँ पे मैं क्या कर देता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ।
ठीक है। अच्छा, रेडियो बटन आप गौर से इसको देखिएगा कि जो है ना, रेडियो बटन के अंदर ये जो दो ऑप्शन लगे हुए हैं, इन दोनों का जो नेम है, ये वाला नेम, ये अगर सेम है ना तो ये समझेगा कि ये एक ही रेडियो बटन का पार्ट है। ठीक है, जैसे रॉक, पॉप और जैज़, यहाँ पे तीन सेलेक्शंस हैं आपके पास, राइट। इसने बोला भाई please select your favourite genre, और उसके बाद इसने यहाँ पे तीन रेडियो बटन्स आपको दे दिए हैं। ओके, ये पॉप नीचे आ रहा है ना, इसको मैं वापस ऊपर ले जाता हूँ यहाँ पे, और ये जैज़ को भी इसके साथ ले जाता हूँ। ठीक है जी, तो ये जो मेरा ये वाला पार्ट है ना, इससे वो गोल बटन बना हुआ आ रहा है, ठीक है, और उसके आगे पॉप लिखा हुआ है। तो सबसे पहला वाला जो इनपुट है इस पर आप गौर करें, ठीक है, और इस पर क्या लिखा हुआ है, चेक्ड और चेक्ड, सही है। चेक्ड का मतलब होता है कि भाई अच्छा, इसको मैं सिर्फ अगर चेक्ड भी लिखूँ तो भी काफ़ी है, इसको मैं वैल्यू ना दूँ तो भी चलेगा, ठीक है, बट इसको मैं वैल्यू दे देता हूँ। तो रॉक जो है उसके ऊपर पहले से चेक लगा हुआ आ रहा होगा, ठीक है। मैं इसको चेंज कर सकता हूँ, मैं दूसरे पे ले जा सकता हूँ इस चेक को। अगर मैं यही चेक उठा के किस पे लगा दूँ, किसी दूसरे पे लगा दूँगा, लास्ट वाले पे लगा दूँगा मैं, तो क्या होगा, जब ये पेज लोड होगा तो लास्ट वाले पे चेक लगा हुआ आएगा, ठीक है। इसको मैं शुरू पे दरमियान में ला सकता हूँ, लेकिन जब पेज लोड होगा तो लास्ट वाले पे चेक लगा हुआ आएगा, ठीक है। तो किसी एक पे भी आप चेक शुरू में लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं। अगर मैं क्या करूँ, दोनों पे से सब पे से चेक हटा दूँ और मैं रिफ़्रेश करूँगा तो किसी पे भी चेक लगा हुआ नहीं आएगा शुरू से, ठीक है, और मुझे किसी एक पे चेक हाथ से लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो केस टू केस ये वेरी करेगा, कुछ केसेस में आप चेक लगा हुआ दिखा सकते हैं, कुछ केसेस में आप बिल्कुल ब्लैंक भी दिखा सकते हैं। लेकिन अब ये इसको पता कैसे चलेगा, क्योंकि नेम जो है ना जॉनरे, वो तीनों का सेम है, ठीक है, बट तीनों की वैल्यू अलग अलग है। तो जो वाला सेलेक्ट हुआ हुआ होगा जॉनरे की वैल्यू मुझे वो मिलेगी सबमिशन के ऊपर, ठीक है जी। तो ये रेडियो बटन हमने देख लिया। उसके अलावा हमारे पास जो है वो चेक बॉक्स है। चेक बॉक्स भी काइंड ऑफ उसी तरह से काम करता है जैसे हमारा रेडियो बटन काम करता है, ठीक है। तो ये हमने देख लिया कि हमारे पास कितने चेक बॉक्सेस हैं। हमारे पास दो चेक बॉक्सेस हैं। अच्छा, ये थोड़ी सी लंबी लाइन है तो इसको ये रैप करके ना घुमा के नीचे ले आ रहा है। अच्छा, तो आप देखें हमारे पास एक अदद लाइन लिखी हुई है यहाँ पे, उसके बाद एक लाइन ब्रेक है, और उसके बाद पहला चेक बॉक्स और उसके बाद ये दूसरा चेक बॉक्स। अच्छा, पहला जो चेक बॉक्स है उसके अंदर चेक लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है, तो ऑब्वियसली क्या होगा, अच्छा नहीं ये तीन चेक बॉक्सेस हैं यार, हाँ सही है ना, अब सही से अरेंज हो गया ये, ठीक है। तो सेम उसी तरीके से मैंने इसको भी अरेंज कर दिया। तो आई ट्यून्स के ऊपर क्या लिखा हुआ आ रहा है, चेक ट्रू लिखा हुआ आ रहा है। तो जब पेज लोड होगा तो आई ट्यून्स के ऊपर ये चेक लगा हुआ आ रहा होगा। मैं इसको चेंज कर सकता हूँ, सही है, अपनी सिलेक्शन को सबको खाली भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं अगर मिसाल के तौर पे चाहता हूँ कि इस पे चेक लगा हुआ ना आए बल्कि स्पॉटिफाई पे चेक लगा हुआ है, तो स्पॉटिफाई पे लगा हुआ आ जाएगा। रिफ़्रेश किया मैंने तो देखो पेज लोड होने पे स्पॉटिफाई पे आ रहा होगा। इस सिलेक्शन को स्टिल मैं चेंज कर सकता हूँ। अच्छा, क्योंकि ये चेक बॉक्स है, इसमें एक से ज़्यादा चेक लगाए जा सकते हैं, तो मैं दो पे भी चेक लगा सकता हूँ, ठीक है। रेडियो बटन में मैं ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन यहाँ पे मैं ऐसा कर सकता हूँ। देखो इन दोनों में पहले से ही चेक लगा हुआ आ रहा है, ठीक है। और अगर मैं चाहूँ तो सब पे से हटा के इसको ब्लैंक भी दिखा सकता हूँ, ठीक है। रिफ़्रेश करूँगा, देखो तो शुरू में ब्लैंक लोड होगा ये, ठीक है, शुरू में ब्लैंक लोड होगा। वेल, तो मैं एक पे चेक लगा देता हूँ इसमें, किसी एक पे। अच्छा, अब आप नोट कीजिएगा कि इसकी जो टाइप थी वो रेडियो थी, रेडियो बटन की, तो इसकी टाइप जो है वो चेक बॉक्स है। अच्छा, स्टिल मैं अगर इस पर बैक स्पेस करके कंट्रोल स्पेस करूँगा तो जितनी भी टाइप्स हैं वो आपको सब यहाँ पे नज़र आ रही हैं, ठीक है। तो इसी के अंदर आपको एक चेक बॉक्स भी नज़र आ रहा होगा, वो ये रहा, ठीक है। कलर भी है, डेट भी है, वेल इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, कलर और रेट वगैरह को। तो इसका एक नेम होगा और इसकी एक वैल्यू होगी, ठीक है। तो आप चेक करेंगे जो सेम इनपुट के जो चेक बॉक्सेस हैं उन सबका नेम सेम है, एक जैसा है, ठीक है। तो जब सबमिशन होगी तो सर्विस के अगेंस्ट या तो मुझे आईट्यून्स मिलेगा, या तो मुझे लास्ट एफएम मिलेगा, या तो मुझे स्पॉटिफाई मिलेगा, या मुझे आ, दो भी मिल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि हमेशा जो आपका जो चेक बॉक्स होता है उसका जो आ, क्या कहते हैं, हमें डेटा मिल रहा होता है वो एरे में मिल रहा होता है। अभी एरे भी हमने नहीं पढ़ा, वो भी हम javascript जब पढ़ेंगे तो फिर हम पढ़ेंगे। वेल, तो अभी आप जस्ट इतना समझें कि हमारे पास जो सर्विस के अगेंस्ट ये वाली वैल्यूज़ मुझे मिल सकती हैं जो यहाँ पे वैल्यूज़ में लिखी हुई हैं, ठीक है। फ़िलहाल के लिए हम जो अभी सेलेक्ट, अभी जो हम फ़िलहाल के लिए जो हम फॉर्म बना रहे होंगे वो हमारा एक्चुअली वो डमी फॉर्म होगा। उसमें वो फॉर्म जैसा तो दिख रहा होगा लेकिन एक्चुअल में उसके सबमिशन पे कोई काम नहीं हो रहा होगा। अगर मैं नीचे यहाँ पे एक इनपुट बनाऊँ और इसकी मैं टाइप रख दूँ सबमिट, ठीक है, और मैं इसको बोलूँ कि भाई आपका जो लेबल है, लेबल होता है क्या होता है, हाँ, साइन अप कर देता हूँ मैं इस पर, साइन अप लिखा हुआ आ जाए, ठीक है। तो ये एक फॉर्म तो मेरा बन चुका है, इस पर सबमिट का बटन जब हम मैं सबमिट जब करूँगा तो मुझे मुझे होगा कुछ भी नहीं, सबमिट करने पे जस्ट ये फॉर्म खाली हो जाएगा, ठीक है, दैट्स इट. तो फ़िलहाल के लिए हम जो फॉर्म बना रहे होंगे अपनी प्रैक्टिस के लिए, एच टी एम एल की प्रैक्टिस के लिए, वो एक्चुअली डमी फॉर्म होगा, उसको सबमिट करने से कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। बट वंस हम javascript की तरफ पहुंचेंगे तो फिर हम इस फॉर्म को यूज़ करते हुए इसी तरह का फॉर्म बनाएंगे और उससे शायद हम कैलकुलेटर वगैरह बनाना शुरू करें टू स्टार्ट विथ, ठीक है। फिर हम इंशाल्लाह जब सर्वर पे पहुंचेंगे तो इस फॉर्म के ज़रिए हम साइन अप और लॉगिन वगैरह फिर करवा रहे होंगे, और जो भी बाकी की जो हमारी चीज़ें होंगी जैसे प्रोडक्ट्स को ऐड करना और आ, इसी तरह की जो भी वैल्यूज़ और डेटा हमें यूज़र से कलेक्ट करना होगा वो सारा हम इस फॉर्म के ज़रिए कर रहे होंगे। अच्छा, सिलेक्शन बॉक्स भी काइंड ऑफ इसी तरह से काम करता है, तो मैं ये एक सिलेक्शन बॉक्स भी यहाँ से उठा के और इसको चला कर दिखा देता हूँ। ठीक है जी, तो ये हमारा सिलेक्शन बॉक्स है। अच्छा, जैसा कि मैंने जिक्र किया था कि कुछ फॉर्म इनपुट्स ऐसे हैं जिनमें इनपुट का टैग इस्तेमाल नहीं होता बल्कि उनका ख़ुद का टैग होता है। ठीक है, तो थोड़ा हमने एक देखा था यहाँ पे टेक्स्ट एरिया, एक ऐसा फॉर्म कंट्रोल है, और एक हमारे पास सिलेक्शन बॉक्स जो है वो एक ऐसा कंट्रोल है जिसका ख़ुद का टैग है। ठीक है, सेलेक्ट ओपन है और सेलेक्ट यहाँ पे क्लोज है। ठीक है, और सेलेक्ट का एक नाम है और उसके अंदर वैल्यूज़ डिफरेंट हो सकती हैं। तो हमारे पास डिवाइसेस के अगेंस्ट या तो आईपॉड मिलेगा या तो रेडियो या तो कंप्यूटर मिलेगा हमें। ठीक है, तो हम ज़रा इसको रिफ़्रेश करते हैं यहाँ पर, और मेरे पास, अच्छा इसमें मुझे एक बी आर लगाना पड़ेगा क्योंकि वो सेम लाइन में आना शुरू हो गया है। ठीक है, तो हमारे पास क्या आ चुका है, एक अदद ये आ, मेरे पास सिलेक्शन बॉक्स यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, तो आ, अब देखें आप, ये एक क्वेश्चन है, ये एक क्वेश्चन है और ये एक क्वेश्चन है। ठीक है, उसके अगेंस्ट मुझे यहाँ पे ये चीज़ दिख रही है। ठीक है, बी आर थोड़े मैं दो तीन लगा देता हूँ ताकि वो सबमिट का बटन थोड़ा फ़र्क हो जाए उससे। तो ये हमारा एक फॉर्म जो है वो बनता जा रहा है। हमने सिलेक्शन बॉक्स भी यहाँ पे लगा कर देख लिया। और अच्छा, सिलेक्शन बॉक्स में आपने अगर ये नोट कर लिया होगा बाय the way कि ये ऑप्शन जो है ना, मुझे जितने सारे ऑप्शंस चाहिए होंगे मैं वो लगाता चला जाऊँगा। ठीक है, तो आ, मिसाल के तौर पर मुझे एक और ऑप्शन ऐड करना है, तो मैंने किया कि भाई आ, आ, कोई और डिवाइस ऐसी है जिसमें हम म्यूज़िक सुनते हैं। ठीक है, रिकॉर्ड, ठीक है, तो आप यहाँ पे नोट करें चार ऑप्शंस आ गए। ठीक है, रिकॉर्ड। अच्छा, अभी इसमें से किसी एक को अगर मैं चाहता हूँ ना पहले से सेलेक्टेड हो तो वो भी मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। उसका शायद सेलेक्टेड था, हाँ सेलेक्टेड था, राइट। तो किसी एक पे मैं सेलेक्टेड लगाऊंगा तो वो पहले से सेलेक्ट हुआ हुआ आ रहा होगा। अगर मैं सेलेक्टेड लगा दूंगा इसके कंप्यूटर के ऊपर तो ये सेलेक्टेड होगा। जब रिफ़्रेश करूँगा मैं पेज, जब पेज लोड होगा तो कंप्यूटर सेलेक्टेड होगा। ठीक है, रैंडमली कोई भी इस पे से जो मैं चाहूँ उसको आईपॉड पे अगर मैं लगा दूंगा सेलेक्टेड तो शुरू में आईपॉड सेलेक्टेड हुआ हुआ आएगा। ठीक है, और अगर मैं किसी पे भी सेलेक्टेड ना लगाऊं तो क्या होगा, यहाँ पे जो पहला वाला होगा फर्स्ट हमारा, वो सेलेक्ट हुआ हुआ होगा बाय डिफ़ॉल्ट। ठीक है, तो मैं एक पे सेलेक्टेड लगा देता हूँ ताकि ये याद रहे आपको कि यहाँ पे ये सिलेक्शन इस तरह भी हो सकती है।
अच्छा, अब सिलेक्शन बॉक्स जो है हमारा, जो ड्रॉप डाउन बॉक्स भी जिसको कहते हैं, इसमें हम क्या कर सकते हैं, एक से ज़्यादा की सिलेक्शन भी कर सकते हैं। उसके लिए जस्ट हमें क्या करना होगा, यहाँ पे आके ना मल्टीपल ट्रू करवाना होगा। मल्टीपल ट्रू करवा दूंगा, मतलब मल्टीपल इक्वल्स करके कुछ ना भी दूँ, मैं जस्ट मल्टीपल लिख दूँ, दैट्स फाइन, ठीक है। जैसे सेलेक्टेड इक्वल्स टू सेलेक्टेड लिखा हुआ था ऊपर, बट मैंने इस बार जस्ट सेलेक्टेड लिखा है, दैट इज़ ऑल्सो फाइन। तो मैंने मल्टीपल यहाँ पे जैसे ही लगाया, अब आप नोट कीजिएगा कि ये मेरे पास जो, अ, ड्रॉप डाउन बॉक्स है वो कुछ इस तरह से खुला है। अब इस पर मैं कैसे कर सकता हूँ, अ, कंट्रोल पकड़ के मैं जितने दबाता जाऊँगा वो सारे सेलेक्ट होते जाएंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरह करके ये चल रहा होता है, ठीक है जी। अगर मैं इसमें बहुत ज़्यादा ऑप्शन रख दूँ तो क्या होगा, हाँ ये इस तरह से ड्रॉप डाउन, ड्रॉप डाउन नहीं रहेगा अब ये, अब ये मल्टी सेलेक्ट बॉक्स इसको बन जाएगा, ठीक है। इसको मल्टी सेलेक्ट बॉक्स कह सकते हैं आप। अच्छा, ये शायद जो है ना, ये वाला विंडोज़ में रेंडर थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से होता है, ये विंडोज़ में इस तरह रेंडर नहीं होता। मेरे पास मैक है तो शायद ये मैक की तरह से रेंडर कर रहा है, ठीक है। विंडोज़ में ये, अ, ड्रॉप डाउन जैसा ही खुलता है, बट उसमें क्या कर सकते हैं आप, एक से ज़्यादा को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये करके ज़रूर देखिएगा आप और फिर मुझे बताइएगा, ठीक है। इन्होंने इन असल में इसके पास भी मैक है तो इसके पास भी ये रेंडर इसी तरह से हो रहा है जैसा मेरे पास हो रहा है, ठीक है, बट विंडोज़ पे ये थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है। अच्छा, हमारे पास फ़ाइल इनपुट हो सकता है। फ़ाइल इनपुट में हमारे पास, अ, हम किसी भी किस्म का, अ, जो फ़ाइल है उसको अपलोड करने की सेटिंग बना सकते हैं, ठीक है। फ़ाइल अपलोड बहुत ही सिंपल है, इनपुट का ही टैग है, टाइप उसकी हो जाएगी फ़ाइल और कोई ना कोई ज़ाहिर है नाम होगा, अ, जिस नाम से फिर वो सर्वर में जा रहा होगा, ठीक है। तो ये इनपुट करके मैंने क्या किया, इस पे से अगर मैं पैराग्राफ हटा भी दूँ तो भी सही है, ठीक है। पैराग्राफ हटाने से क्या होगा, इनपुट जो है वो इसके सामने बना आएगा इस जगह पर, ठीक है जी। पैराग्राफ हटाने के बाद मुझे एक अदद बी आर लगाना होगा, व्हाट, चलिए यहाँ पे भी मैं एक अदद पैराग्राफ लगा ही देता हूँ, ठीक है जी। अपलोड योर फाइल सॉन्ग, असल में पैराग्राफ लगाने से क्या होता है, ये देखो काफ़ी डिस्टेंस इसने दे दिया है, ये दो दफ़ा बी आर लगाने के बाद इतना डिस्टेंस आता है जितना इसने यहाँ पर दिया हुआ है मुझे। तो दैट्स इट। तो ये वाला जो मेरा इनपुट है, इस, इससे क्या हुआ है, इससे जो है एक इनपुट बना हुआ आ गया जिसमें चूज़ फाइल लिखा हुआ है। चूज़ फाइल का बटन प्रेस करता हूँ मैं और यहाँ पे मेरे पास जितनी भी फाइल्स हैं उसमें से कोई भी फाइल मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे देखो उसका नाम लिखा हुआ आ जाता है उस फाइल का, ठीक है। और जब मैं सबमिट का बटन दबाऊँगा तो ये फाइल क्या चली जाएगी, जो यूआरएल होगा मेरा सर्वर का उस पर चली जाएगी, ठीक है। फ़िलहाल हम डमी फॉर्म बना रहे हैं, हमारा डेटा सर्वर पे फ़िलहाल नहीं जा रहा है, ठीक है। सर्वर हम बहुत जल्दी पढ़ेंगे। अच्छा, अम, अब हमारे पास एक अदद ये सबमिट का बटन है जो हम लगा कर देख चुके हैं। ये क्या होता है, इनपुट का ही एलिमेंट होता है, बट इसकी जो टाइप होती है वो सबमिट होती है, ठीक है। जैसे ही आप टाइप सबमिट करेंगे तो ये एक बटन की तरह बना हुआ आ जाएगा, ठीक है। इसको बटन की सूरत अख्तियार कर लेगा ये। अच्छा, <coughs> अब हमारे पास last but not least image button है हमारे पास। अच्छा, इमेज बटन में क्या होता है कि हमारे पास जो सबमिट का बटन होता है वो एक्चुअली क्या हो जाता है, एक इमेज को हम बटन बना सकते हैं, बटन के तौर पे हम उसको बिहेव करवा सकते हैं। तो उसके लिए हमें ये करना होता है कि हम इनपुट लगाते हैं, टाइप उसकी हम कर देते हैं इमेज, ठीक है, और जो भी एस आर सी होता है इसका वो हम लगा देते हैं। तो उससे क्या होता है कि बट इसको पता कैसे चल रहा है कि सबमिट है यार, नहीं यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, यहाँ पे कुछ गड़बड़ है। अच्छा एक काम करता हूँ ना मैं, इसको यहाँ से कॉपी करके जो हमारा सबमिट का बटन है वो ये वाला है, तो इस सबमिट के बटन को मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। कमेंट सब लोगों को पता है क्या होता है। कमेंट ये होता है कि कोई भी कोड ऐसा जो मैं थोड़ी देर के लिए जिसको चाहता हूँ कि वो काम ना करे, थोड़ी देर के लिए रुक जाए, ठीक है, तो उसको मैं क्या कर देता हूँ, कमेंट कर देता हूँ। इसका जो शॉर्टकट है वो क्या है, कंट्रोल प्लस फॉरवर्ड स्लैश। इसी से ही कमेंट होता है और इसी से ही कमेंट हटता भी है। तो किसी भी लाइन में खड़े होकर आप इसको दबाएंगे तो वो पूरी लाइन कमेंट हो जाती है, ठीक है। या मैं तीन चार लाइनों को सेलेक्ट करके दबाऊंगा तो वो सारी लाइन कमेंट हो जाएगी और इसी से ख़त्म भी होगा फिर। तो मैं सिर्फ एक लाइन को कमेंट करना चाहता हूँ, ठीक है। अच्छा, कमेंट का मेन पर्पस होता है कि जब आप कोडिंग कर रहे होते हैं तो आप अगर कुछ ऐसी बात लिखना चाहते हैं जो बाद में कोई डेवलपर उसको पढ़ पढ़े, ठीक है, कोई कमेंट्स करना चाहते हैं, तो इसलिए आप उसको कमेंट करके करते हैं कि उसको as a H T M L read ना करे ब्राउज़र, ठीक है। दूसरा ये होता है कि कोई कोड है जो वक्ती तौर पे आप चाहते हैं ये रुक जाए, अभी ये काम ना करे फॉर द डीबगिंग पर्पस, या कोई और भी पर्पस हो सकता है आपका कि आप किसी कोड को आगे और पीछे कुछ कर रहे हैं, कुछ डेवलपमेंट कर रहे हैं आप, और आप चाहते हैं फ़िलहाल के लिए कोड रुक जाए। तो जैसा कि मेरे भी केस में मैं मैं ये वाला बटन रोक के उसकी जगह पे ये वाला बटन लगाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह के डेवलपमेंट पर्पसेस के लिए भी आप कमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो ये दो रीज़न्स हैं, एक के किसी के लिए रियल कमेंट लिख रहे हो और एक डीबगिंग पर्पस के लिए, डेवलपमेंट पर्पस के लिए।
तो यहाँ पे इमेज मैं एक अदद उठा के ला चुका हूँ। अब इस इमेज के ज़रिए मैं क्या बनाने लगा हूँ, इमेज बटन बनाने लगा हूँ, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि इमेज बटन की जगह ना सैलानी लिखा हुआ आ जाए और उसको मैं प्रेस करूँ तो मेरा फॉर्म सबमिट हो जाए। तो देखते हैं कि ऐसा होता है नहीं होता। ओ ओ ठीक है, ओ वाह, सबमिट हो रहा है इससे। अच्छा, मैंने ये अज्यूम किया था कि टाइप यहाँ पे कुछ हमें कुछ और भी लगानी पड़ेगी। वेल, टाइप इमेज लगाने से क्या हो रहा है, ये सबमिट का बटन बन जाता है ऑटोमेटिकली, और एस आर सी आप करके उसको कोई भी दे देते हैं। अच्छा, विड्थ हाइट अगर मैं इसमें ना लगाऊं तो जो इमेज का ओरिजिनल विड्थ हाइट है ना वो शो होगी यहाँ पे, ठीक है, जो कि काफ़ी बड़ी है, ठीक है। तो इसमें मैंने क्या कर दिया, विड्थ लगा देता हूँ। असल में विड्थ और हाइट दोनों लगाने से क्या हो रहा है, इमेज मेरी थोड़ी सी स्ट्रेच हो जा रही है, ठीक है। इसको मैं सेव करता हूँ यहाँ पे, तो इमेज मेरी क्या हो रही है, थोड़ी सी स्ट्रेच हो जा रही है। तो मैं क्या करता हूँ, सिर्फ विड्थ लगा देता हूँ और मैं हाइट क्या करता हूँ, ब्राउज़र को डिसाइड करने देता हूँ कि हाइट क्या होनी चाहिए। तो अब मेरी इमेज क्या हो रही है, स्ट्रेच नहीं हो रही है, और ये बटन मेरा क्या बन चुका है, ये मेरा बटन सबमिट का बटन बन चुका है। अच्छा, सबमिट के बटन की पहचान ये कि जब आप उसको क्लिक करेंगे तो पेज ऑटोमेटिकली रिफ्रेश हो जाता है, जिससे आपको पता चलता है कि ये बटन क्या है, सबमिट का बटन है, सही है। तो मैंने कहा कि सिंपल सबमिट बटन, ओके, और image button, image button for submit, ठीक है। तो ये दो तरह के सबमिट बटन यहाँ पे हम बनाकर देख चुके हैं। अच्छा, बटन एंड हिडन कंट्रोल, यहाँ पर इन्होंने क्या करके बताया है कि एक अदद बटन लगा हुआ है, उसके अंदर जो है ना एक इमेज लगी हुई है, ठीक है। अच्छा, बटन क्या होता है, जैसे हम अगर इनपुट जो बना रहे हैं ना उसके लिए, जैसे इनपुट और टाइप सबमिट कर रहे हैं, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, हम बटन का भी एक एलिमेंट है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने बटन का, मैंने कहा साइन अप, और मैंने कहा कि भाई टाइप इसकी क्या है, सबमिट है, ठीक है। तो दिस ऑल्सो वर्क्स। अगर मैं इस इमेज बटन को रोक दूं तो ये बटन दिखना चाहिए, तो this button also works as a submit button, ठीक है। तो ये बटन का जो एलिमेंट होता है उससे इस तरह का बटन बना हुआ आ जाता है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, एक्चुअली बटन बनाया है और बटन के अंदर इन्होंने एक इमेज लगाई है, और ये इमेज कौन सी वाली है, प्लस की इमेज है, रेड कलर की छोटी सी प्लस की इमेज है, और उसके साथ ऐड लिखा है, और बटन को यहाँ पे इन्होंने क्लोज़ कर दिया है, ठीक है। तो इस तरह करके भी इमेज बटन बनाया जा सकता है, ठीक है। तो आ, अच्छा, एक और काम इन्होंने क्या किया है कि एक इनपुट बनाया है जिसकी टाइप हिडन रखी हुई है, ठीक है। तो एक तो इमेज बटन ये बनाना बता रहे हैं कि भाई इमेज बटन इस तरह से भी बन जाता है, और दूसरा ये क्या बता रहे हैं कि कुछ इनपुट आपके ऐसे भी हो सकते हैं जो हिडन होंगे। अच्छा, अब हिडन इनपुट का फ़ायदा क्या है? हिडन इनपुट का फ़ायदा ये है कि वो आपके यूज़र को नज़र नहीं आएगा, ठीक है। अच्छा, जब यूज़र को नज़र नहीं आएगा तो फिर उसका फ़ायदा क्या है, ज़रा देखें अब क्या बताते हैं ये। This example also shows a hidden form control. These form control are not shown on the page, although you can see in view source. कह रहा है कि भाई डेवलपर राइट क्लिक करके जाए ना इंस्पेक्ट एलिमेंट में तो वहाँ से दिखेगा उसको। They allow web page author to add value, uh, uh, to forms that user can not see. For example, a web page author might use a hidden field to indicate, uh, which page the user was on they submitted a form. ठीक है। अच्छा, इन्होंने तो थोड़ा सा कुछ ऐसी चीज़ बता दी है जो अब शायद रेलेवेंट नहीं है, लेकिन सम टाइम ये होता है कि कुछ फॉर्म होता है वो हिडन होता है। जब आप किसी ख़ास बटन पे क्लिक करते हैं तो फिर हम उसको शो भी करवा देते हैं ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ों के लिए हम जब फॉर्म बना रहे होते हैं तो उसमें बहुत सारी फील्ड्स ऐसी होती है जो शुरू में हिडन होती है, लेकिन इस हिडन को मैं क्या कर सकता हूँ, प्रोग्रामेटिकली किसी बटन के क्लिक के ऊपर इस हिडन को मैं क्या कर सकता हूँ, रिमूव कर सकता हूँ, तो ये फील्ड फ़ौरन शो हो जाती है फिर, ठीक है। तो अगर आप किसी भी बटन के ऊपर आप टाइप हिडन लगा दें तो वो क्या हो जाएगी, ऑटोमेटिकली गायब हो जाएगी वहाँ से। अच्छा, लेबलिंग फॉर्म कंट्रोल, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मैं यही वो जिक्र कर रहा था कि ये लेबल आगे आने वाला है। तो लेबल लगाने का ना दो तरीका है। एक तो तरीका ये कि लेबल का टैग ओपन होगा और उसके अंदर इनपुट होगा, एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि लेबल आप लिखेंगे और फॉर करके आप लगाएंगे, ठीक है। तो फॉर वाला तरीका जो है वो ज़्यादा बेहतर कंसिडर किया जाता है और ज़्यादातर केसेस में फॉर वाला जो है वो अप्लाई हो जाता है, ठीक है। तो अब मैं आके ना अपने तमाम फॉर्म के उसको ना लेबल कर देता हूँ। मिसाल के तौर पे ये जो यूज़र नेम है ये मुझे किस में लिखना था, ये मुझे लिखना था लेबल के अंदर, ठीक है। और यही वो बेहतर तरीका है जिसका मैं शुरू में जिक्र कर रहा था, ठीक है। तो लेबल, ठीक है, तो दिस इज़ लेबल जो कि इस इनपुट से पहले नज़र आएगा। अच्छा, और फॉर जो लगा हुआ है ना, इसमें मैंने, मैंने क्या करना है, मैंने इस इनपुट को एक आईडी देनी है, ठीक है। मैंने कहा आईडी आपकी क्या है भाई, आईडी आपकी यूज़र नेम है, जो नेम है वही आईडी है, ठीक है, यूज़र नेम है। और मैंने कहा भाई फॉर दिस। तो अब मेरा जो, अ, जो एच टी एम एल डॉक्यूमेंट है उसके अंदर एक इनपुट है और उसका ये लेबल है। अच्छा, ये लेबल जब मैं लगाऊंगा और ये लेबल जब मैं नहीं लगाऊंगा, ठीक है, यहाँ पे ये लेबल लगा हुआ है प्रॉपर और यहाँ पे ये लेबल नहीं लगा हुआ है प्रॉपर, तो आपको स्क्रीन पे कुछ भी डिफरेंस नहीं दिखेगा इसमें, स्क्रीन पे ये एक ही जैसा दिख रहा होगा, मतलब ये यूज़र नेम पे लेबल लगा हुआ है प्रॉपर, इस पे लेबल नहीं लगा हुआ है प्रॉपर, लेकिन आपको स्क्रीन पे दोनों एक जैसे दिख रहे हैं। उसका रीज़न ये है कि this is a semantic tag, सही है। सिमेंटिक टैग आप सब लोग जानते हैं कि क्या होता है। सिमेंटिक टैग ये होता है कि उसका रिज़ल्ट स्क्रीन पे तो नज़र नहीं आ रहा होता है आपको कुछ ख़ास, लेकिन वो कुछ ना कुछ सिमेंटिक वैल्यूज़ प्रोवाइड कर रहा होता है। <coughs> अगर कोई दूसरी मशीन आपकी वेबसाइट को विज़िट करती है, जैसा कि वेब के क्रॉलर्स होते हैं या स्क्रीन रीडर्स होते हैं, तो उसको ये क्या कर रहा होता है, एक्स्ट्रा डिटेल्स कुछ ना कुछ प्रोवाइड कर रहा होता है। इस केस में अगर कोई क्रॉलर आपकी वेबसाइट पर आता है और वो देखता है कि यार ये फॉर्म एक बना हुआ है, तो इसमें कौन सा वाला पार्ट लेबल है और कौन सा वाला पार्ट इनपुट है, ये समझने में उसको इससे आसानी होती है। ठीक है, तो मैंने यूज़र नेम के ऊपर और पासवर्ड के ऊपर दोनों के ऊपर प्रॉपर लेबल्स लगा दिए हैं। ठीक है, इसी तरह मैं कमेंट के ऊपर भी ये लेबल लगा सकता हूँ अगर मैं चाहूँ तो। ठीक है, और बेहतर ये है कि आप लगाएं इस तरह से लेबल। ठीक है, मैंने कहा लेबल फॉर, और इसको मैं कोई ना कोई आईडी दूंगा और आईडी दे के मैं कहूँगा कमेंट। ठीक है, अच्छा आईडी जो होती है वो आप एक एलिमेंट पे जो आईडी दे देते हैं एक बार, वो किसी और एलिमेंट पे नहीं दे सकते। ठीक है, जैसे टेक्स्ट एरिया को मैंने आईडी प्रोवाइड कर दी है कि भाई तुम कमेंट नाम है तुम्हारी आईडी का, तो मैं ये आईडी फिर किसी और को मैं नहीं दूंगा। ठीक है, तो आ, मैंने ये लेबल्स प्रॉपर तरीके से इस पर लगा दिए। अच्छा, अब आप ज़रा देखें यहाँ पे जो रेडियो बटन है, इसके ऊपर जो लेबल है वो किस तरह से दिया हुआ है इन्होंने। ठीक है, इस पे जो लेबल इन्होंने दिया हुआ है वो एक तो लेबल का टैग यहाँ से ओपन हुआ है और उसके अंदर ये इनपुट लगा हुआ है कि टेक्स्ट है। ठीक है, तो ये तो टेक्स्ट के लिए हो गया। तो आ, उसके बाद आप ज़रा इनपुट वाला जो आ, ये वाला है, क्या कहते हैं, रेडियो इनपुट जो है, इस पर अगर आप गौर करें तो इसमें इन्होंने क्या किया हुआ है कि आ, एक इनपुट है जिससे गोल सा ये ऐसे बॉल बना हुआ आ जाएगा और उसके बाद फीमेल है। <clears throat> तो फीमेल जो है वो एक्चुअल में लेबल है, ये जेंडर जो है ये लेबल नहीं है। सही है, तो एक इनपुट ये है, आ, ये गोल वाला, जिस पे क्लिक करने से फीमेल सेलेक्ट होता है, तो फीमेल इस इन, इस वाली सिलेक्शन का लेबल है। इसी तरीके से एक और ये इनपुट है जो ये गोल वाला बॉल बना हुआ आ रहा है और इसका जो लेबल है वो मेल है। तो हम भी अपने पास क्या करते हैं, इसी तरह करके हम बना लेते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आता हूँ और मैं कहता हूँ कि ये जो बात लिखी हुई है ना, ये वाली रॉक, दिस इज़ लेबल। ठीक है, अच्छा, और ये लेबल जो है ये किसके लिए है? ये लेबल इस वाले के लिए है, तो ऑब्वियसली मुझे कोई ना कोई इसको आईडी देनी पड़ेगी इसके ऊपर वाले को। तो मैंने कहा कि भाई आपकी जो आईडी है वो क्या है, आपकी आईडी है रॉक, सही है, रॉक। तो ये दोनों जो है वो आपस में कनेक्टेड हो गए हैं काइंड ऑफ। उसके बाद मैंने कहा कि यार पॉप जो है वो भी एक अदद लेबल है मेरे पास, ठीक है। और मैंने कहा आईडी जो आपको देने लगा हूँ मैं वो पॉप देने लगा हूँ और पॉप देने लगा हूँ, ठीक हो गया भाई। तो ये मैंने अपना जो हमारा रेडियो बटन था इसको लेबल कर दिया प्रॉपर। अच्छा, इसी तरीके से मैं अपने चेक बॉक्स को भी लेबल करूँगा। और अब थोड़ा सा इसको हम जल्दी से करते हैं, सही है। मैंने तीनों पे लेबल लगा दिया और अब मैंने क्या करना है, इस तीनों पे आईडी देनी है। मैंने कहा कि भाई ये है आईट्यून्स और लास्ट एफएम, स्पॉटिफाई। तो इन तीनों को भी मैंने क्या कर दिया, लेबल कर दिया। हमारे पास लास्ट बट नॉट लीस्ट हमारे पास ये सिलेक्शन बॉक्स मौजूद है। अच्छा, सिलेक्शन बॉक्स में जो है वो काइंड ऑफ हमें लेबल की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जो ऑप्शन है उसने रैप किया हुआ है लेबल को ना, तो इसमें हमें क्या होता है, लेबल की ज़रूरत नहीं होती है एक्चुअली। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं ज़रा, लेबल के अलावा हमारे पास क्या आप टॉपिक है, ठीक है। अच्छा, लेबल के जब फॉर लगा हुआ है ना, वो हमेशा आईडी के ही एट्रीब्यूट से उसको समझ आता है कि फॉर के आगे मुझे क्या लगाना है।
मतलब, अ, जैसे ये एक इनपुट है, इसके, इसके ऊपर अगर आप जब तक आईडी नहीं लगाते ना तो आप इस पर लेबल अटैच नहीं हो, हो पाएगा इसके साथ, ठीक है। और ये सिर्फ आईडी से ही इसको समझ आता है, नेम वगैरह से समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो ये लेबल जो लगा हुआ है इसमें फॉर लिखा है मैंने और फॉर करके ये आईडी मैंने पास की है, ठीक है। डोंट गेट कंफ्यूज कि अगर फीमेल नाम का ही इस पर कोई नेम वेम लगा हुआ है, बट ये फॉर और ये आईडी ये आपस में एक दूसरे को समझते हैं। अच्छा, अब हमारे पास एक ऑप्शन और है कि हम अपने फॉर्म को ना दो तीन हिस्से में जब डिवाइड करना चाहते हैं तो हमारे पास फील्ड सेट का एक ऑप्शन होता है। मिसाल के तौर पे मेरा जो फॉर्म है उसका मैं ये अपर पार्ट जो है, ये तीन हिस्सा जो है, ये बायोडेटा करके उसको मैं आ, अगर मार्क करना चाहता हूँ तो मैं कैसे कर सकता हूँ, मैं इसमें फील्ड सेट लगा दूँगा, ठीक है। मैं ऊपर वाले जो हमारा दो आइटम थे, ये तीन आइटम जो है हमारे, इसको मैं क्या कहना चाहता हूँ कि भाई आप फील्ड सेट हो, ठीक है, ठीक है। ये मैंने इसको फील्ड सेट बना दिया। अच्छा, फील्ड सेट के साथ मैंने एक आइटम पास किया है यहाँ पे लेजेंड। लेजेंड क्या होगा कि वो उस पर लिखा हुआ आ जाएगा कि ये ये वाला पार्ट है, ठीक है। लेजेंड ऐसे लिखा हुआ आ जाएगा। इस लेजेंड को मैं चेंज भी कर सकता हूँ, इसको मैं चेंज कर दूँगा बायो डाटा, ठीक है। तो ये बायो डाटा लिखा हुआ आ गया, ठीक है। इसी तरीके से मैं लास्ट वाला जो तीन पार्ट है, ये वाला तीन पार्ट, इसको मैं एक और फील्ड सेट में पैक करना चाहता हूँ अगर मिसाल के तौर पे, तो मैं क्या कर दूँगा, इसको मैं एक और फील्ड सेट में पैक करना चाह रहा हूँ जिसमें मेरे तीनों ये सिलेक्शन बॉक्सेस आ जाएंगे, सही है। और इसको मैं क्या लगाता हूँ, इसको मैं लगाता हूँ लाइक्स, लाइक्स बल्कि होगा सिर्फ, ओके। ये मैंने कहा बायोडाटा और ये मैंने कहा लाइक्स नहीं बल्कि इंटरेस्ट उसको भी बोल दूंगा, ठीक है। इंटरेस्ट मैं पूछ रहा हूँ इसके अंदर, ठीक है, अपने यूज़र से कि भाई आपके क्या इंटरेस्ट है। तो मैं अपने फॉर्म को अगर दो या तीन हिस्सों में डिवाइड करना चाहता हूँ तो ये मेरे पास इस तरह करके ऑप्शन मौजूद है, ठीक है। इसमें इससे ज़्यादा भी कुछ है नहीं लेजेंड में, ये एक सिंपल सा एलिमेंट है जिसमें आप रैप कर सकते हैं इसको। अच्छा, फॉर्म वैलिडेशन की अब अगर हम बात करते हैं तो आ, ये फॉर्म वैलिडेशन वाला जो टॉपिक है ये हम नेक्स्ट class में कवर करेंगे। अच्छा, फॉर्म वैलिडेशन असल में होता क्या है वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे कि आ, मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो अभी मैं इस फॉर्म को जब सबमिट करता हूँ ना तो ये सबमिट हो जाता है, हालांकि ये फॉर्म पूरा का पूरा खाली है, ठीक है, लेकिन ये सबमिट हो जाता है। अब अगर मैं चाहता हूँ कि यार कोई ऐसी फील्ड है जैसे पासवर्ड है, अब पासवर्ड एक तो लिखे ज़रूर बंदा, तो ये मैं बात ना फॉर्म के अंदर ही बता सकता हूँ कि भाई पासवर्ड इज़ रिक्वायर्ड, ठीक है, और मैं चाहता हूँ कि पासवर्ड कम से कम छः कैरेक्टर्स का हो, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी कैरेक्टर्स का हो, तो ये बात भी मैं उसी वक्त बता दूँगा, ठीक है। तो उससे ज़्यादा अगर बंदा लिखेगा तो वो या तो लिखने नहीं देगा या तो फॉर्म सबमिशन के वक्त उसको वो रोक देगा। इसी तरीके से मैं ये चाहता हूँ कि भाई जो इस सिलेक्शन बॉक्स में से बंदा एक एक ऑप्शन एटलीस्ट सेलेक्ट कर, करे लाजमी, ठीक है। ये जो फाइल अपलोड करना है ये एटलीस्ट वो एक फ़ाइल यहाँ पे अपलोड करे लाजमी, ठीक है। अगर मैं ये सारी चीज़ें बताना चाहता हूँ तो ये सारे काम किससे होते हैं, वैलिडेशन के थ्रू होते हैं, ठीक है, फॉर्म वैलिडेशन। तो मैं पासवर्ड को अगर रिक्वायर्ड बता दूंगा, जैसे यहाँ पर देखें इनपुट है और पासवर्ड को रिक्वायर्ड बताया गया है, तो यहाँ पे बोलेगा please fill out this field. तो हम एक जस्ट पासवर्ड में हम सिर्फ लगा कर देखते हैं, बाकी का हम ये इंशाल्लाह नेक्स्ट class में कवर करेंगे। तो मैं इनपुट में आके ना कहीं पे भी एट्रीब्यूट में बोल दूंगा रिक्वायर्ड, तो ये क्या हो जाएगा, ये रिक्वायर्ड हो जाएगा। अब इसके बगैर ये फॉर्म सबमिट मुझे नहीं करने देगा, ठीक है। अब देखो, अब मैं सबमिट का बटन दबाऊंगा जैसे ही, तो मुझे सबमिट नहीं करने दिया, ठीक है। सबमिट जब होता है तो पेज एक्चुअल में रिफ़्रेश हो रहा होता है। तो अगर आप इस रिफ़्रेश के इस जगह को देखेंगे तो जैसे ही बटन दबाता हूँ वो रिफ़्रेश नहीं होता। अब जैसे ही मैं पासवर्ड टाइप कर देता हूँ कुछ ना कुछ, अब ये क्या होता है, सबमिट हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह की वैलिडेशंस हमारे पास अवेलेबल हैं जो कि हम HTML5 में लगा सकते हैं। अच्छा, these validations are just to improve user experience, ठीक है। ऐसा नहीं है कि इसको बाईपास नहीं किया जा सकता। मिसाल के तौर पे अगर कोई राइट क्लिक करे इधर आकर, ये मैं रिफ़्रेश किया, अभी देखो ये सबमिट नहीं हो रहा है, बट इसमें मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करूँगा, ये मुझे यहाँ पे लेकर आ गया, मैं यहाँ पे रिक्वायर्ड हटा सकता हूँ इसका, ठीक है ना। अब ये सबमिट हो जाएगा बगैर इसके भी, ठीक है। तो these validations are just to improve user experience. ये वैलिडेशन इसलिए नहीं है कि अब उसको कोई बाईपास नहीं कर सकता या सिक्योर हो गया कि भाई मतलब बिना पासवर्ड के जा ही नहीं सकता, ठीक है। और यही डेटा जब हमारे सर्वर पे पहुंचता है तो हम सर्वर पे दोबारा से वैलिडेशन करते हैं, that is for security purpose, safety purpose, ठीक है। यहाँ पे ये यूज़र एक्सपीरियंस के पर्सपेक्टिव से है, ठीक है। अच्छा, किसी का अगर कोई क्वेश्चन है जो अभी तक हम पढ़ चुके हैं उससे लेकर, तो वो पूछ सकता है, अदरवाइज़ आज की class को हम यहीं पे एंड करते हैं। किसी का कोई क्वेश्चन है? ठीक है जी, चलें फिर आपसे मुलाकात रहेगी नेक्स्ट class में। आ, इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा सब लोग।
ठीक है सर, अल्लाह हाफिज़।
चलें, अल्लाह हाफिज़।